Good morning dear students, कैसे हैं आप लोग? मैं विक्रम, आपका accountancy teacher from VVN Sirs Commerce Classes, स्वागत करता हूं आज की क्लास में। और आज हम लेक्चर थर्ड डिस्कस करने वाले हैं from the chapter fifth, retirement and death of a partner. Retirement और Death of a partner. दो लेक्चर्स मैं इसके अपलोड कर चुका हूं, जिसमें अब तक मैंने आपको new profit sharing ratio, gaining ratio के बारे में बात की है, डिस्कस किया है कंसेप्ट, और दूसरा मैंने आप लोगों के साथ डिस्कस किया है ACCOUNTING TREATMENT OF GOODWILL, जिसके नियर अबाउट हम ट्वेंटी फिफ्थ इलिस्ट्रेशन तक क्वेश्चन कर चुके थे चैप्टर फिफ्थ से। आज हम revaluation of assets and liabilities as well as accumulated profit losses reserves, reserves में फ्री रिजर्व्स और स्पेसिफिक रिजर्व्स, कोशिश करेंगे स्पेसिफिक रिजर्व्स तक की जर्नी को कंप्लीट करें। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। और आज की क्लास में हमारा टॉपिक का नाम रहेगा revaluation of assets and liabilities. आज का topic revaluation of assets and liabilities. देखिए, रिवैल्यूएशन का मतलब है कि जितने भी आपके पास एसेट्स हैं या जितने भी आपके पास लाइबिलिटीज हैं उनको मार्केट वैल्यू से कंपेयर करना। ये बुक वैल्यूज आपको गिवन होती हैं बैलेंस शीट के अंदर, आपको उनका कंपैरिजन किसके साथ करना है, मार्केट वैल्यू के साथ करना है। और जो भी डिफरेंस बुक वैल्यू और मार्केट वैल्यू के बीच में आए उसको आपको एक स्पेशल अकाउंट में रिकॉर्ड करना है, जिसे हम बोलते हैं रिवैल्यूएशन अकाउंट, या इसको हम कई बार profit and loss adjustment account के नाम से भी जानते हैं। तो यहाँ पर मैं बेसिक रूल आपके साथ डिस्कस कर दूं। हालांकि chapter number two change in profit sharing ratio admission of a partner में भी हमने रिवैल्यूएशन अकाउंट के बारे में काफ़ी डिटेल से डिस्कस किया था, काफ़ी डिटेल से इसको अंडरस्टैंड करने की कोशिश की थी। फिर भी रिकैप करते हुए हम इस टॉपिक को एक बार समझेंगे यहाँ पर, ताकि यदि किसी ने टर्म वन को सीरियसली ना लिया हो तो टर्म टू काफ़ी सीरियसली अटैम्प्ट करें। और रिवैल्यूएशन अकाउंट बेसिकली एक टी शेप अकाउंट होता है, ठीक है, ये एक टी शेप अकाउंट है और इसकी जो नेचर होती है वो नॉमिनल अकाउंट की नेचर होती है। नॉमिनल अकाउंट, नॉमिनल अकाउंट का मतलब आप समझते हैं जहाँ पर एक्सपेंसेस और लॉसेज को हम डेबिट लिखते हैं, डेबिट की तरफ लिखते हैं, और गेन या प्रॉफिट्स या किसी प्रकार की कोई इनकम वगैरह है तो उसे हम क्रेडिट करके चलते हैं। और इससे जो भी प्रॉफिट और लॉस आता है that is to be treated as capital profit. ध्यान रखिए, रिवैल्यूएशन से होने वाला प्रॉफिट आपका किस नेचर का प्रॉफिट होता है, कैपिटल नेचर का प्रॉफिट होता है। And this profit is to be distributed among all partners. All, all मतलब including the retiring partner also, सभी पार्टनर्स को शामिल करते हुए हम इसको ओल्ड पार्टनर्स में ओल्ड रेशो में, ओल्ड रेशो में डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। आइए थोड़ा सा डिस्कशन करते हैं इसके ऊपर।
At the time of retirement the assets and liabilities are revalued and a revaluation account is prepared in the same way as is done in case of admission of a new partner. The only difference is that in case of retirement, any profit or loss due to revaluation is divided among all the partners including the retiring partner, whereas in case of admission of a new partner, the new partner does not share such profits or losses on the revaluation, right? तो यहाँ बेसिक सा डिफरेंस जो बताया वो यही है कि भाई एडमिशन के वक्त तो हम नए पार्टनर को शामिल नहीं करते रिवैल्यूएशन पर होने वाले प्रॉफिट और लॉस में, जबकि RETIREMENT पर हम सभी पार्टनर्स इंक्लूडिंग रिटायरिंग पार्टनर को भी शामिल करते हैं। तो सीधा सा रीजन है भाई एडमिशन में एक पार्टनर बाहर से आया है, उसने अब तक फर्म के लिए ना कुछ किया है, वो अब आगे जाके कुछ करेगा, तो उससे पहले होने वाले प्रॉफिट और लॉस में उसको हम कैसे हिस्सेदारी दें? हम केवल उसको हिस्सेदारी दे सकते हैं तो किसमें, फ्यूचर्स प्रॉफिट्स में, राइट। तो इसलिए एडमिशन में हम नए पार्टनर को शामिल नहीं करते। RETIREMENT और Death के केस में हम लोग पार्टिकुलरली रिटायरिंग या डिसीज्ड पार्टनर को शामिल इसलिए करके चलते हैं क्योंकि वो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग पार्टनर था, जिसकी वजह से ये एसेट्स ये लाइबिलिटीज क्रिएट हुई हैं बिजनेस के अंदर, फर्म के अंदर। उसने भी अपनी जो है ना हार्ड वर्क को यहाँ इंप्लीमेंट किया है, जिसकी वजह से फर्म एक अच्छी गुडविल भी कमा पाई है, फर्म का एक अच्छा नाम मार्केट में हो पाया, इसीलिए हम उसको यहाँ शामिल करके चलते हैं। ध्यान रखिए कंडीशन दोनों में ही ओल्ड रेशो में बांटा जाता है, तो ओल्ड रेशो जिसका भी होगा उन्हीं पार्टनर्स को हम शामिल करके चलेंगे। इलिस्ट्रेशन 26 से कंटिन्यू करने से पहले मैं आपको इसका छोटा सा फॉर्मेट बता देता हूँ किस तरीके से आपको इसको बनाना है। ये टी शेप में बनेगा। याद रखिए जब भी आपकी एसेट्स इंक्रीज होंगी तो it will shows the profit, तो आप इसको क्रेडिट में रिकॉर्ड करके चलेंगे। जब भी आपकी लाइबिलिटीज डिक्रीज होंगी then it is also showing the profit, तो भी आप इसको क्रेडिट में रिकॉर्ड करके चलेंगे। और इनके अलावा अनरिकॉर्डेड एसेट्स हो सकती हैं जो डेफिनेटली इंक्रीज ही होंगी, क्योंकि हम जिसको रिकॉर्ड नहीं किया होगा और अब रिकॉर्ड करने जा रहे हैं तो वो भी हमें प्रॉफिट शो करेंगे। ठीक है, ये सब हम क्रेडिट साइड की बात कर रहे हैं, किसके एडजस्ट जो है आपका रिवैल्यूएशन अकाउंट के बारे में। क्लियर है। अब डेबिट साइड में हम बात करें तो इनका अपोजिट चलेगा। एसेट्स की वैल्यू में यदि कोई डिक्रीज आया, लाइबिलिटीज यदि इंक्रीज हुई और अनरिकॉर्डेड लाइबिलिटीज यदि इंक्रीज हो रही हैं तो हम उनको रिकॉर्ड करेंगे। These will show the losses, तो ये लॉसेज को शो करेंगे। अब आपको पता ही है डेबिट में लॉस है, क्रेडिट में इनकम्स है। अगर डेबिट साइड ग्रेटर देन है क्रेडिट साइड से तो डेफिनेटली आपको लॉस होगा, loss among all partners old ratio में बढ़ जाएगा। और यदि क्रेडिट साइड ज़्यादा है डेबिट साइड से तो definitely there will be a profit, और प्रॉफिट को हम ओल्ड पार्टनर्स में ओल्ड रेशो में बांट देंगे। तो ये तो हुआ हमारा इसका फॉर्मेट। अब अगर यदि हम बात करें इसकी जर्नल एंट्रीज पर, तो जर्नल एंट्रीज भी आप समझें। जर्नल एंट्री के लिए आपको सिंपली करना क्या है, आप देखिए रूल अप्लाई करें एसेट्स, लाइबिलिटीज और कैपिटल के। एसेट्स डेबिट करने से इंक्रीज होती हैं, क्रेडिट करने से घटती हैं। लाइबिलिटीज डेबिट करने से घटती हैं, क्रेडिट करने से बढ़ती हैं। और अनरिकॉर्डेड एसेट्स को रिकॉर्ड करेंगे तो डेफिनेटली वो डेबिट होगी, अनरिकॉर्डेड लाइबिलिटीज को रिकॉर्ड करेंगे तो डेफिनेटली वो क्रेडिट होंगी। इनके साथ जो एडजस्टेंट अकाउंट है हमारा वो कौन सा है, रिवैल्यूएशन, राइट। रिवैल्यूएशन से ही आप इन्हें डेबिट करें या क्रेडिट करें। अगर एसेट्स इंक्रीज हो रही है तो जनरल एंट्री क्या होगी, assets account debit to revaluation account. और यदि एसेट्स डिक्रीज हो रही है तो एंट्री क्या होगी, revaluation account debit to assets account. Same way vice versa liabilities के साथ होगा। लाइबिलिटीज यदि बढ़ेंगी तो हम एंट्री करेंगे revaluation account debit to liabilities, और घटेंगी तो हम एंट्री करेंगे liabilities account debit to revaluation account, right. तो इस तरीके से हम जिनकी जर्नल एंट्रीज पास करेंगे। और यदि आपको हुआ प्रॉफिट रिवैल्यूएशन पर तो that will be transferred to partners capital और करंट अकाउंट क्रेडिट साइड। तो हम एंट्री कर देंगे revaluation account debit to all partners including retiring partner, capital account और करंट अकाउंट। और कैपिटल अकाउंट और करंट अकाउंट का फंडा सिंपल सा है, चैप्टर 1 में हमने सीखा था फंडामेंटल ऑफ पार्टनरशिप फर्म में कि यदि पार्टनर्स की कैपिटल फिक्स्ड है तो we will transfer all the profit और losses in the current account, यदि कैपिटल फ्लक्चुएटिंग है तो we will transfer it in the capital account. ठीक है, तो इसलिए कैपिटल और करंट अकाउंट को हम बेसिकली यहाँ यूज कर रहे हैं। आइए अब बात करते हैं इलिस्ट्रेशन 26 पर। P Q R are partners in a firm sharing profit in the ratio two is to two is to one. Balance sheet of the firm as 31 March 2020 was as under. हमें 31 मार्च 2020 की बैलेंस शीट दी गई है और बैलेंस शीट कुछ इस प्रकार से दी गई है। आइए देखते हैं बैलेंस शीट में लिखा क्या है। बैलेंस शीट में दिया गया है कैश का balance, debtors, less provisions, stock, plant, patents, liability side में है creditor, capital P Q R. तो यहाँ पर हमें ये पार्टिकुलर एलिमेंट्स दिए गए हैं। उनके बाद नीचे लिखा है आर रिटायर्स, आर का RETIREMENT हो रहा है, आर को हम RETIREMENT दे रहे हैं, R retires on this date and P and Q decided to share future profits and losses in ratio of three is to two. अब यहाँ पर एक बात आप क्लियर करके चलें, क्योंकि आप चैप्टर पढ़ रहे हैं RETIREMENT OF A PARTNER और DEATH OF A PARTNER, तो डेफिनेटली आपको यहाँ ओल्ड रेशो भी मिला है और न्यू रेशो भी मिला है। जब आपको ओल्ड या न्यू रेशो मिलता है तो आप एडवांस में गेनिंग रेशो जरूर निकाल कर रखें। We will utilize that gaining ratio if it is required. तो ये हुआ टोटल 5। और न्यू रेशो में अगर हम बात करें तो आर ने RETIREMENT ली है, नया रेशो है थ्री is to to.
ठीक है, इज इक्वल टू फाइव। तो यहाँ पर आप स्पष्ट देख पा रहे हैं कि पाँच रुपये का प्रॉफिट पहले था और आज भी पाँच ही रुपये का प्रॉफिट है। पाँच में से पी दो रुपये लेता था, आज तीन रुपये ले रहा है, नहीं दिखाई दे रहा है, ओके सॉरी, लीजिए मैं थोड़ा सा ऊपर कर देता हूँ इसको। अब देखिए हमारे पास ओल्ड रेशो था two is to two is to one is equal to five, new ratio था three is to two is to dash, क्योंकि ये RETIREMENT ले लिया है फाइव, तो पाँच में से ये दो रुपये प्रॉफिट लेते थे, आज पाँच में से तीन लेते हैं, तो डेफिनेटली एक बटा पाँच ये क्या करेंगे, गेन करेंगे। यहाँ पर क्यों ना गेन करेंगे ना सेक्रीफाइस करेंगे, सेक्रीफाइस करने वाले केवल आर हैं तो वो एक बटा पाँच सेक्रीफाइस कर रहे हैं। तो इसका मतलब यदि कहीं क्वेश्चन में गुडविल आई तो गुडविल जो आर का शेयर है वो सारा का सारा हम किसके अकाउंट में क्रेडिट करने वाले हैं, किसके सॉरी किसके अकाउंट में डेबिट करने वाले हैं, पी के अकाउंट में, क्योंकि पी गेन करने वाला है और पी जो है वो उस गुडविल का शेयर are को देगा। तो वहाँ एंट्री होगी हमारी P's capital account debit to R's capital account, goodwill के शेयर के लिए। देखेंगे आएगी तो हम उसको उसके अकॉर्डिंगली करेंगे, लेकिन फिलहाल हम क्योंकि टॉपिक पढ़ रहे हैं रिवैल्यूएशन का, तो रिवैल्यूएशन के ऊपर बात करेंगे, रिवैल्यूएशन के ऊपर चर्चा रहेगी हमारी। पहला पॉइंट इन्होंने कहा है कि कुछ एडजस्टमेंट्स के लिए वो एग्री हुए हैं। तो पहला पॉइंट है an amount of five thousand included in debtors be written off as bad debts. पाँच हजार रुपये की एक अमाउंट है जो डेटर्स में शामिल है और उसे हमें क्या करना है, राइट ऑफ करना है। देखिए यहाँ पर आप एक बात ध्यान देंगे कि आपके पास जब भी ऐसे बैड डेट्स हो और बैलेंस शीट में आपको दिया गया हो बेसिकली क्या, डेटर्स एंड प्रोविजन का बैलेंस, जैसे यहाँ दिया गया है डेटर्स एंड प्रोविजंस के बैलेंस, तो उस कंडीशन में जो भी बैड डेट्स हुए हैं आपके, जो भी बैड डेट्स हुए हैं उसके लिए हम पार्टिकुलर एंट्री करते हैं bad debts account debit to debtors account, और अमाउंट यहाँ पर ज़्यादा है पाँच हज़ार रुपये। तो यहाँ बेसिकली तीन कंडीशन आपके सामने बन सकती थी, क्या, या तो आपका प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स वो ग्रेटर देन है बैड डेट्स अमाउंट से जो अभी हुई है, या ये जो है इक्वल टू है, या ये जो है लेस देन है। तो फिलहाल यहाँ जो कंडीशन है इनमें से वो क्या है कि प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स तो है चार हज़ार और बैड डेट्स हुए हैं हमारे पाँच हज़ार। तो चलिए पाँच हज़ार रुपये यदि बैड डेट्स हुए हैं और हमारे पास चार हज़ार का प्रोविजन है तो हम इसको इसमें से कंपनसेट कर लेंगे और उसके लिए दो एंट्री हम बेसिकली पास करके चलेंगे। पहली bad debts account debit to debtor, दूसरी revaluation account debit to bad debts and provision for doubtful debts account debit to bad debts. समझ पा रहे हैं? चलिए एक बार इसकी जनरल एंट्रीज की तरफ चलते हैं। पहले दो पॉइंट्स के लिए बात करेंगे क्योंकि दूसरा पॉइंट भी हमारा किससे रिलेटेड है, provision for doubtful debts maintained at existing rate. अब यहाँ पर एग्जिस्टिंग रेट का मतलब क्या है, देखिए एग्जिस्टिंग रेट का सिंपल मतलब है कि आप ये देखिए कि पहले आपने अस्सी हज़ार पर चार हज़ार का प्रोविज़न बना रखा है, इसका मतलब चार हज़ार रुपये प्रोविज़न है अस्सी हज़ार पर, तो सौ पर कितना होना चाहिए? तो हम यहाँ जीरो से जीरो काट लेते हैं, तीन, जीरो से जीरो कट गई, चार दूनी आठ, दो पाँच दस, इट इज़ फाइव परसेंट. तो पाँच परसेंट हमारा प्रोविज़न रेट है। तो इसका मतलब अगर हमें नया प्रोविज़न ये मेंटेन करना है तो वो पाँच परसेंट की रेट से बनाना है, और वो भी किस पर, जो डेटर्स आपके पास बचे हुए हैं। अब डेटर्स कितने बचे हुए हैं उसके लिए थोड़ा सा मैं कैलकुलेशन पार्ट बता दूं आपको। यहाँ पर आप समझें इसको, देखिए मेरे पास हैं कितने, अस्सी हज़ार के डेटर्स, जिसमें से पाँच हज़ार के डेटर्स हमारे क्या हो रहे हैं, डूब रहे हैं, इनको यहाँ माइनस करेंगे। अब हमारे पास डेटर कितने हैं, पिचहत्तर हज़ार के। अब पिचहत्तर हज़ार पर मुझे यदि नया प्रोविजन ये बनाने के लिए कह रहे हैं तो पाँच परसेंट की रेट से बनेगा, वो भी कितना, सैंतीस सौ पचास रुपये। तो ये जो अमाउंट है that will be shown in the new balance sheet, right. हम नई बैलेंस शीट में ये अमाउंट दिखाकर चलने वाले हैं, इसको लेस करने के बाद जो हमारे पास बचने वाली है। अब इसके लिए जर्नल एंट्रीज कैसे की जाएंगी, आइए जर्नल एंट्री की तरफ चलते हैं। जर्नल एंट्री की तरफ अगर हम चलें तो हमारे पास पहली जर्नल एंट्री जो है वो पी क्यू आर की बुक में क्या रहेगी, bad debts account debit to debtors, क्योंकि डेटर्स डूबे हैं तो डेटर्स कम हुए हैं, और कम हुए हैं और किसकी वजह से, बैड डेट्स की वजह से, तो हमने बैड डेट्स से इसको कम कर दिया है। लेकिन इस पाँच हज़ार के बैड डेट्स के लिए एक चार हज़ार का प्रोविजन हमारे पास एग्जिस्टिंग में पड़ा हुआ था बैलेंस शीट के अंदर, उसका हमने यूज किया, provision for doubtful debts account debit चार हज़ार। अब क्योंकि बैड डेट्स तो हमारे पास पाँच हज़ार के हैं, तो एक हज़ार रुपये की जो कमी आई उसको कहाँ से कंपनसेट करेंगे, that will be compensated via revaluation account, क्योंकि हम ये अकाउंट बना ही इसलिए रहे हैं या कहीं पर आपके पास लॉसेज हो जाएं तो उसको रिकवरी करने के लिए, या अमाउंट अवेलेबल नहीं है तो उसको कहाँ से एडजस्ट करेंगे, that will be the revaluation account. उसके लिए हम रिवैल्यूएशन अकाउंट का यूज करेंगे, वहाँ से इस अमाउंट को कलेक्ट करेंगे। फिर उसके बाद है नया प्रोविजन। अब देखिए अस्सी हज़ार टोटल अमाउंट थी, उसमें से आपने पाँच हज़ार माइनस कर दिए थे, सेवेंटी फाइव थाउजेंड आपके पास बचे थे। इस पर पाँच परसेंट आपने प्रोविजन बनाना था तो सैंतीस सौ पचास आपका प्रोविजन बन जाएगा इसके ऊपर, क्योंकि सैंतीस दूनी चौहत्तर एक पचहत्तर, हाँ बिल्कुल सैंतीस सौ पचास बन जाएगा। तो एंट्री क्या हो जाएगी, अब इसके लिए हमें अकाउंट कहाँ से चाहिए, अमाउंट कहाँ से चाहिए, रिवैल्यूएशन अकाउंट से। तो to provision for doubtful debts पचहत्तर हज़ार पर पाँच परसेंट का प्रोविजन बनाएंगे, सैंतीस सौ पचास, सैंतीस सौ पचास। ये पहली तीन entry that is regarding to your bad debts and provision for doubtful debts. इस पर कई बार बच्चों को कंफ्यूजन रहता है। तो यहाँ पर ये जो केस है वो किस तरीके का केस है, when provision for doubtful debts is less than bad debts amount, ठीक है, बैड डेट्स से अमाउंट इससे कम हो तो हम ये एंट्री करेंगे। अगर ये इससे ज़्यादा होता तो डेफिनेटली हमें क्या करना पड़ता, जो अमाउंट एक्सेस में बचता उस अमाउंट के अमाउंट को हम रखते और नया जो प्रोविजन बनता उस प्रोविजन में से उतनी अमाउंट माइनस करके जो अमाउंट बचती उस प्रोविजन के लिए हम क्रिएट करते। फॉर एग्जाम्पल अब यहाँ पर मान लीजिए यदि छः हज़ार होता तो एक हज़ार का प्रोविजन बचता ना आपके पास, और नया प्रोविजन अगर सैंतीस सौ पचास बनता तो नया रिक्वायर्ड कितना होता, हज़ार पहले से पड़ा है, सैंतीस सौ पचास अब बनाना था तो सत्ताईस सौ पचास की रिक्वायरमेंट होती। क्लियर? चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पर। नेक्स्ट पॉइंट में हमारे पास थर्ड पॉइंट क्या है, आइए देखते हैं। थर्ड पॉइंट में हमारे पास लिखा हुआ है स्टॉक भी reduced rupees, reduce to rupees eighty two thousand. देखिए टू, टू का मतलब तक, यानी यहाँ तक आपको स्टॉक घटाना है। अब स्टॉक की वैल्यू क्या थी? स्टॉक की वैल्यू थी आपके पास ninety thousand rupees. Balance sheet को देखिए, स्टॉक की वैल्यू कितनी थी? नाइन्टी थाउजेंड। अब नब्बे से बयासी हजार तक हमें रोकना है, तो कितने रुपए से घटाना पड़ेगा कि ये अमाउंट बयासी हजार रह जाए, एट्टी टू थाउजेंड रह जाए। डेफिनेटली एट थाउजेंड से रिड्यूस करना पड़ेगा। अब घटा क्या रहे हैं? स्टॉक, तो एंट्री क्या करोगे? Revaluation account debit to stock. तो इसकी नेक्स्ट एंट्री आप देखेंगे तो क्या आएगी? Revaluation account debit to stock, right. ऐसे ही प्लांट भी हमने रिड्यूस किया है टेन थाउजेंड से, टेन थाउजेंड से रिड्यूस किया है, तो इसको डायरेक्टली टेन थाउजेंड से आप माइनस करेंगे तो इसकी एंट्री क्या हो जाएगी? ये भी हमारा एसेट्स है, तो revaluation account debit to plant account rupees ten thousand. Next है पेटेंट्स आर वैल्यूलेस. अब पेटेंट्स भी हमारी एसेट्स है, ये भी घट रहे हैं, तो इसकी एंट्री भी क्या करेंगे? Revaluation account debit to patents. तो लगातार ये तीन पॉइंट में डिक्रीज ऑफ एसेट्स है। नेक्स्ट है provision of five thousand made for repair. तो ये रिपेयर के लिए अगर प्रोविजन बनाएंगे that will we are creating a kind of liability. तो लाइबिलिटी हमारी क्या हो रही है? इंक्रीज हो रही है, तो इसकी एंट्री भी क्या करेंगे? Revaluation account debit to provision for repairs. तो इसका मतलब इसमें भी हमारा रिवैल्यूएशन अकाउंट डेबिट हुआ, तो इन चारों एंट्रीज में रिवैल्यूएशन डेबिट हो रहा है, ये सब क्या हो रहे हैं? क्रेडिट हो रहे हैं। ठीक है, आगे चलते हैं। An old computer previously written off was sold for rupees six thousand as scrap. अब एक ओल्ड कंप्यूटर पड़ा था मेरे पास जिसको आज मैंने बेच दिया और छह हजार रुपये मुझे कैश मिले, तो डेफिनेटली यदि मुझे कैश मिले तो मैं एंट्री किससे करने वाला हूं उसकी? बैंक या कैश से करूंगा। हमारे पास अवेलेबल कैश है तो कैश में ही आप एंट्री कर लें या फिर बैंक से भी आप एंट्री कर सकते हैं, आपकी मर्जी है। तो आप यदि कैश से एंट्री करते हैं तो क्या लिखेंगे? Cash account debit to revaluation account, क्योंकि आपने एसेट्स बेच दी, अब उससे कैश इंक्रीज हुआ और कैश इंक्रीज हुआ तो वो कहाँ जाएगा आपके, बताइए कहाँ जाएगा? रिवैल्यूएशन अकाउंट के क्रेडिट में जाएगा, क्योंकि आपका रिवैल्यूएशन अकाउंट इंक्रीज हुआ ना कैश से, कैश एसेट्स बढ़ी है, आप कैश को आप इंक्रीज कर रहे हैं, राइट। चलिए, an amount of twenty thousand had to be paid an employee injured in an accident. अब हमें एक एम्प्लॉय को बीस हजार रुपए की पेमेंट करनी है क्योंकि वो इंजर्ड हो गया था, पेमेंट कर दी, हैड टू बी पेड तो पेड कर दो। क्या एंट्री करोगे? Revaluation account debit to cash.
या टू बैंक, आप जो भी वर्ड यूज करना चाहें। देखिए मेरे पास बैलेंस शीट में कैश है तो मैं कैश से एंट्री कर लेता हूँ, टू कैश। तो कैश यहाँ डिक्रीज हो रहा है, रिवैल्यूएशन के थ्रू डिक्रीज कर दिया तो रिवैल्यूएशन अकाउंट के थ्रू डिक्रीज करना है तो रिवैल्यूएशन अकाउंट के डेबिट में आ जाएगा। आइए इनकी एक बार जर्नल एंट्री पर नजर मारते हैं। जर्नल एंट्री क्या है, दो एंट्री हम देख चुके थे, तीन स्टार्टिंग की, उसके बाद हम नेक्स्ट एंट्री पे कंटिन्यू करते हैं। मैंने आपको बताया था ये तीनों घट रहे हैं तो ये क्रेडिट हो गया, रिवैल्यूएशन डेबिट हो गया, अमाउंट आठ दस अठारह हज़ार दो सौ पचास, ठीक है। फिर एक प्रोविजन हमने क्रिएट किया है, वो प्रोविजन भी क्योंकि लाइबिलिटीज के तौर पे है तो बढ़ेगा, तो लेकिन रिवैल्यूएशन तो डेबिट ही हो रहा है, हमें लॉस हो रहा है five five thousand five thousand का, तो उसको आप यहाँ पर लिख लीजिए। उसके बाद हमारे पास क्या है, हमारे पास था कि भाई ये एक ओल्ड कंप्यूटर हमने बेचा था तो उसकी एंट्री हमने कर ली bank account debit to revaluation. आप बैंक से भी कर सकते हैं और कैश से भी कर सकते हैं, there is no issue. Revaluation to bank, ये हमने क्या किया, इंजर्ड अमाउंट एम्प्लॉय को पेमेंट की है तो इसको पेमेंट कर दीजिए। अब यहाँ पर अब देखिए रिवैल्यूएशन कहीं पर डेबिट हुआ है और कहीं पर क्रेडिट हुआ है। जहां डेबिट हुआ है एक दो तीन तीन चार, चार जगह डेबिट हुआ है, इसका मतलब चार जगह जो डेबिट हुआ है तो इसके डेबिट में अमाउंट ट्रांसफर की जाएगी, और जहां ये क्रेडिट हुआ है तो इसके क्रेडिट में अमाउंट ट्रांसफर की जाएगी। तो उससे हमारे पास क्या निकलेगा, डेबिट और क्रेडिट का टोटल बैलेंस, जिसके आधार पर हम ये डिसीजन ले पाएंगे कि रिवैल्यूएशन पर आपको प्रॉफिट हुआ है या रिवैल्यूएशन पर आपको लॉस हुआ है। आइए इसके अकाउंट की तरफ चलते हैं, अकाउंट को जज करते हैं। यहाँ पर आप देखें ये छः हज़ार रुपये का हमने ओल्ड कंप्यूटर बेचा था, पैसा आया था। यहाँ पर बैड डेट्स हुए थे हज़ार के, जो हमने कहाँ से चार्ज किए हैं, बेसिकली रिवैल्यूएशन अकाउंट से। प्रोविजन हमने और मेंटेन किया है, स्टॉक प्लांट पेटेंट्स माइनस हुए थे, एक प्रोविजन हमने क्रिएट किया है और एक ये हमने कंपनसेशन अमाउंट पेड किया है। तो टोटल हमने ये पेड कर दिया। यहाँ से अगर जोड़ें तो ये छियासठ हज़ार रुपये बनते हैं और ये छः ही हज़ार रुपये हैं, तो साठ हज़ार का आपको क्या हो गया, लॉस। और साठ हज़ार के लॉस को इनका रेशो हमने देखा था टू टू वन था हमारे पास, इस रेशो में इसको बांट दें चौबीस हज़ार, चौबीस हज़ार, बारह हज़ार, P Q R, loss on revaluation transfer to partners capital account, तो हमने बांट दिया चौबीस चौबीस बारह। That is all about your revaluation account. अब आइए क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन में हमसे पूछा क्या गया था, क्वेश्चन में हमसे पूछा गया था you are required to give necessary journal entries for the above adjustments and prepare revaluation account. So here your question is completed. ये हमारा क्वेश्चन था और ये हमने इसके सॉल्यूशन को डिस्कस किया, राइट। तो होप सो कि आपको ये सॉल्यूशन और इसकी की जाने वाली जो एंट्रीज हैं वो आपको अच्छे से समझ में आई हैं। यदि किसी प्रकार का कोई डाउट रह गया हो तो please do the comment in the comment box so that I can conclude और I can solve out your doubts. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 27 illustration, right. Okay, twenty seventh illustration start होने से पहले, अ, इन्होंने एक ही क्वेश्चन दिया रिवैल्यूएशन का, कोई बात नहीं। एक टॉपिक नया स्टार्ट कर दिया हमारे सामने, और टॉपिक है हमारे पास adjustment of accumulated profits and reserves. तो मैं इस टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले ये पूछना चाहूँगा कि जो अभी हमने टॉपिक डिस्कस किया रिवैल्यूएशन का, वो आपको अच्छे से क्लियर हुआ या नहीं हुआ? यदि क्लियर हुआ तो please do the comment in the comment box, ताकि मैं ये टॉपिक स्टार्ट कर सकूँ। चलिए एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट एंड रिजर्व्स को, अ, हम स्टार्ट करते हैं। आप धीरे-धीरे कमेंट कर देंगे, मुझे ऐसा विश्वास है। अगर आपको फिर भी कोई डाउट रहे तो प्लीज़ आप उस डाउट के रिगार्डिंग कमेंट जरूर करें ताकि मैं आपकी प्रॉब्लम सोल्व आउट कर सकूँ। आइए आप स्टार्ट करते हैं नया topic, that is adjustment of accumulated profit and reserves. सबसे पहले एडजस्टमेंट करनी है किसकी? एक्यूमुलेटेड। एक्यूमुलेटेड मतलब जो हमने इकट्ठे कर रखे हैं या अनडिस्ट्रीब्यूटेड पार्ट ऑफ प्रॉफिट से जिनको हमने बचा कर रखा था फॉर द फ्यूचर कॉन्टीजेंसीज, या कोई रिजर्व्स क्रिएट करके रखे थे स्पेसिफिक और फ्री रिजर्व्स जिनको हम फ्यूचर कॉन्टीजेंसीज के लिए यूज करने वाले हैं। तो इन दोनों को हम कंबाइनली कहेंगे अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट है हमारे ये। और अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट बेसिकली किसका हिस्सा होता है? ओल्ड पार्टनर्स का, जिसमें यहाँ पर अगर हम ओल्ड पार्टनर की बात करें तो रिटायरिंग पार्टनर भी शामिल होगा, और ये उन्हीं को हम ट्रांसफर करते हैं उनके ओल्ड रेशो में। ये बेसिक ट्रीटमेंट है, लेकिन यहाँ पर दो प्रकार के ट्रीटमेंट किए जा सकते हैं। एक कि सारे के सारे जितने भी ओल्ड प्रॉफिट या लॉसेज या रिजर्व्स हैं वो हम बांट दें ओल्ड पार्टनर्स में, including retiring partner old ratio में। दूसरा, या फिर वो ये कहे कि do the adjustment entry for all these profit. तो उस कंडीशन में आपको रिक्वायरमेंट रहेगी गेनिंग सेक्रीफाइस रेशियो की। जो सेक्रीफाइस करने वाला डेफिनेटली वो तो रिटायरिंग पार्टनर है, तो गेनिंग रेशियो आपको निकालना पड़ेगा, और गेनिंग रेशियो निकालकर जितने भी एक्यूमुलेटेड ये प्रॉफिट और लॉसेज और रिजर्व है इनको जोड़ेंगे, और जोड़ने के बाद एक जर्नल एंट्री कर देंगे जिसको बोलेंगे एडजस्टमेंट एंट्री। आइए डिस्कस करते हैं कि हमें करना कैसे इस क्वेश्चन को। सबसे पहले, if at the time of retirement there is any balance of general reserve, reserve fund और any undistributed amount of profit और loss account appearing in the balance sheet, it belongs to all the partners, should be transferred to capital account of all partners in their old ratio, old profit sharing ratio. Following entries are passed for this purpose. Definitely ये सारा का सारा किसको ट्रांसफर किया जाना चाहिए? ओल्ड पार्टनर्स को, ओल्ड प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में। और उसके लिए एंट्रीज क्या होंगी? प्रॉफिट्स अगर हैं तो that will be credited to partners capital account. तो उसके लिए हमें जितने भी प्रॉफिट्स हैं उनको डेबिट करना पड़ेगा और पार्टनर्स के अकाउंट को क्रेडिट करना पड़ेगा, और हमारी एंट्री हो जाएगी distributing the reserves and accumulated profits as general reserve account debit, reserve fund account debit, profit and loss account debit to all partners capital account और करंट अकाउंट। देखिए कैपिटल अकाउंट और करंट अकाउंट मैंने आपको पहले भी बताया है कि यदि कैपिटल फिक्स्ड नेचर की दी गई है तो आप करंट अकाउंट यूज करेंगे, अदरवाइज आप कैपिटल अकाउंट यूज करेंगे।
और यदि किसी प्रकार के कोई एक्यूमुलेटेड लॉसेज हैं तो उसकी एंट्री रिवर्स हो जाएगी, ऑल पार्टनर्स कैपिटल और current account debit to profit and loss debit balance. अब ये प्रॉफिट एंड लॉस डेबिट के अलावा आपके पास हो सकता है क्या, प्रिलिमिनरी एक्सपेंसेस भी हो सकते हैं, ठीक है, preliminary expenses that is also a kind of loss. Advertisement suspense account भी हो सकता है आपके पास, that is also a loss. Deferred revenue expenditure भी हो सकते हैं, that is also a loss. तो इनको भी हम यहाँ पर इसी तरीके से डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, पार्टनर कैपिटल और current account debit to profit and loss to preliminary expenses to advertisement suspense deferred revenue expenditure. चलिए, ये तो हुआ हमारा प्रॉफिट और लॉस का डिस्ट्रीब्यूशन। अब हम बात करते हैं कुछ स्पेसिफिक रिजर्व्स के बारे में। स्पेसिफिक रिजर्व्स में बेसिकली दो रिजर्व्स को हम शामिल करते हैं, एक तो वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व, दूसरा इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व। अगर इन रिजर्व्स को देखा जाए तो इन रिजर्व से रिलेटेड हमारे पास तीन तीन चार चार कंडीशंस हो सकती हैं, जो कि हमने चैप्टर नंबर फोर्थ में बखूबी बहुत अच्छे से डिस्कस भी की थी और समझी भी थी। तो मैं फिर भी एक छोटा सा आउटव्यू इनका दे देता हूं यहाँ पर। देखिए, अगर मैं बात करूं वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व की, तो इस it can be equal to workman compensation claim, it can be greater than workman compensation claim, it can be less than workman compensation claim. और ऐसा भी हो सकता है कि workman compensation reserve is only given and workman compensation claim is only given. तो ये पांच कंडीशंस बनती हैं, इन पांच कंडीशन में हम इनकी जनरल एंट्री करेंगे। लेकिन बेसिकली देखा यह जाता है कि क्लेम कम होता है और रिजर्व्स ज़्यादा होते हैं, तो रिजर्व्स में से क्लेम को कंपनसेट कर लेते हैं और एंट्री कर देते हैं, suppose workman compensation reserve account debit to workman compensation claim, और जो बचा हुआ रिजर्व होता है वो पार्टनर्स के अकाउंट में ट्रांसफर कर देते हैं। या फिर देखा यह जाता है कि क्लेम ज़्यादा है और वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व कम है, तो हम एंट्री कर देते हैं workman compensation reserve account debit, और जो क्लेम क्योंकि ज़्यादा है तो बाकी का जो ज़्यादा पोर्शन है वो रिवैल्यूएशन अकाउंट से उठा लेंगे, तो revaluation account debit to workman compensation claim outstanding, right. और जो रिवैल्यूएशन के डेबिट में आया वो एक काइंड ऑफ लॉस होगा, रिवैल्यूएशन अकाउंट में रिकॉर्ड होगा और उसको वहां से एज ए, अ, जो भी होगा नेट प्रॉफिट या लॉस उसके रूप में ट्रांसफर कर देंगे पार्टनर्स के कैपिटल अकाउंट में। तो यहाँ पर बेसिकली ऐसी ही कहानी इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व की है। इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व जो होते हैं या तो वो क्या होंगे, ज़्यादा होंगे किससे, चेंज इन इन्वेस्टमेंट वैल्यू, यानी इन्वेस्टमेंट वैल्यू का में चेंज का मतलब है नेगेटिव। यदि इन्वेस्टमेंट घट गए और जो उनमें डिक्रीज हुआ है वो कम है और इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व ज़्यादा है, तो जो जितना भी डिक्रीज हुआ उतना हम फ्लक्चुएशन रिजर्व से कंपनसेट कर लेंगे, बाकी पार्टनर्स के कैपिटल अकाउंट में ट्रांसफर कर देंगे। या इनसे रिगार्डिंग यदि कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं है तो डेफिनेटली इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व हमारे पास ज़्यादा ही होगा और उसको हम उठाकर पार्टनर्स के कैपिटल अकाउंट में ट्रांसफर कर देंगे। लेकिन अगर चेंज ज़्यादा हुआ फ्लक्चुएशन रिजर्व से तो जो डिफरेंस होगा वो कहाँ से लेंगे, रिवैल्यूएशन अकाउंट से। और यदि चेंज पॉजिटिव हो गया यानी बढ़ गया वैल्यू, तो डेफिनेटली जो इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व वो सारा का सारा प्रॉफिट ट्रीट होगा, बांट देंगे पार्टनर्स में, ओल्ड पार्टनर्स में, ओल्ड रेशो में। और जो इंक्रीज्ड वैल्यू ऑफ इन्वेस्टमेंट है that is to be recorded via revaluation account, और रिवैल्यूएशन के थ्रू जो प्रॉफिट या लॉस होगा उसके थ्रू हम पार्टनर्स के कैपिटल अकाउंट में उसको ट्रांसफर कर देंगे। आइए यहाँ पर बात करते हैं कि लिखा है are in excess of actual obligation. क्या एक्सेस है? Workman compensation and investment fluctuation reserve ज्यादा है, will be transfer to capital account of all partners in old ratio. और एंट्री क्या होगी हमारी? Workman compensation reserve, investment fluctuation reserve to all partners capital या current account in old ratio. ठीक है, कंपनसेट करने के बाद हम पार्टनर्स के कैपिटल अकाउंट में ट्रांसफर कर देते हैं। आइए इसको इलिस्ट्रेशन 27 से समझने की कोशिश करते हैं। इलिस्ट्रेशन 27 क्या कहती है? That is Kannu, Mannu and Akanksha are partners sharing profits as 20%, 30%, 50%. You can say two is to three is to five. Kannu decided to retire. Kannu ने डिसीजन लिया RETIREMENT का, लीजिए मैं सर्कल कर देता हूं। With the consent of other partners and sold her share to Mannu. Goodwill was, और लिखा है कि अपना हिस्सा किसको बेच दिया? मन्नू को बेच दिया। तो इसने ये हिस्सा दी, इसको बेच दिया, तो डेफिनेटली अगर नए रेशो की रिक्वायरमेंट पड़े तो इसमें दो जोड़ दे तो नया रेशो क्या हो जाएगा इनका? वन इज टू वन। किसका? मन्नू का और आकांक्षा का। ठीक है, मन्नू का और आकांक्षा का नया रेशो कितना हो जाएगा? वन इज टू वन। बेचा ना। Goodwill was valued at two and half years purchase of average profit of three years. Goodwill निकालनी है तीन साल के एवरेज प्रॉफिट का टू एंड हाफ यानी ढाई गुना। Profits of these three years were 50,000, 70,000, 60,000. Reserves fund stood in the balance sheet as 30,000 at the time of retirement. You are required to record necessary journal entries to record the above adjustments on Kannu's retirement. Also prepare her capital account to find out the amount due to her when her capital balance in the balance sheet was 1 lakh before any above adjustment. चलिए क्वेश्चन बड़ा सीधा सा है। हमें यहाँ क्या-क्या चीजें दी गई हैं। एक तो दी गई है गुडविल की वैल्यूएशन। आप गुडविल की वैल्यूएशन ओरली भी कर सकते हैं सीधा सीधा। देखिए एवरेज प्रॉफिट निकालिए 50 70 60 10 इधर ट्रांसफर करिए 60 60 60, तो एवरेज प्रॉफिट कितना हो गया 60,000। या तीनों को जोड़ के तीन से भाग कर दीजिए, 60,000 क्या आ जाएगा आपके पास एवरेज प्रॉफिट। और उसका टू एंड हाफ, तो टू एंड हाफ का मतलब है ढाई गुना, तो 60 गुना दो एक बीस प्लस तीस एक पचास, यानी कि गुडविल की जो वैल्यूएशन आई वो कितनी आ गई एक लाख पचास हजार रुपये। और इस गुडविल में जो कन्नू का शेयर है वो कितना था टू बाय टेन, दो तीन पाँच और पाँच दस, दो बटा दस, तो दस से इसको काटे तो थर्टी थाउजेंड का शेयर बनता था। थर्टी थाउजेंड की गुडविल किसने परचेज की है? मन्नू ने। तो एंट्री क्या हो जाएगी? Mannu's capital account debit to Kannu's capital account goodwill के लिए। चलिए कोई बात नहीं, एंट्री देख लेंगे, आप बात समझिए, समझ में आई होगी। अब तीस हजार का जो प्रॉफिट रखा है उसका क्या करना है? That will be transferred to old partners in old ratio. तो बांट दे दे, reserve fund debit to Kannu to Mannu to Akanksha, old ratio में इसको बांट दीजिए, दो तीन पाँच में छः नौ पंद्रह आ जाएगा। और दूसरी एंट्री जैसे कि मैंने आपको पहले बताई गुडविल के ट्रीटमेंट की, तो वो एंट्री आप यहाँ देख सकते हैं। इस एंट्री को आप यहाँ से रिकॉर्ड करेंगे, Mannu debit to Kannu capital account thirty thousand thirty thousand, क्योंकि अकेली गेन करने वाली थी कन्नू के शेयर को कौन? मन्नू। ठीक है, अब हमसे पूछा गया था इसका कैपिटल अकाउंट बनाए, तो देखिए कन्नू का कैपिटल अकाउंट हम बनाए तो सबसे पहले तो कैपिटल का बैलेंस लिखेंगे एक लाख रुपए। अब इसको हमने दिया क्या है? रिजर्व फंड में हिस्सा दिया था। देखिए ये हमने एक एंट्री की थी रिजर्व फंड की, और इसमें कन्नू के हिस्से में छः हज़ार रुपये क्रेडिट में थे, तो हम इसको क्रेडिट में लिखेंगे बाय रिजर्व फंड के नाम से। क्लियर है, लिख दीजिए यहाँ पर बाय रिजर्व फंड छः हज़ार रुपये। और क्योंकि मन्नू से इसको तीस हज़ार गुडविल का हिस्सा मिला था, वो भी आप क्रेडिट करेंगे। टोटल मिलाकर एक लाख छत्तीस हज़ार हमने इनको देने हैं, और अब तक कुछ दिया नहीं है, तो यहाँ पेमेंट करने की कोई बात हुई नहीं है। अगर पेमेंट करने की कोई बात नहीं हुई हो तो हम, अ, जितना भी पैसा होता है वो उसके लोन अकाउंट में डाल देते हैं, और लोन अकाउंट में एक लाख छत्तीस हज़ार ट्रांसफर हो जाएंगे। और ध्यान रखें, जो हम उसकी पेमेंट नहीं करते किसकी, रिटायरिंग पार्टनर की, तो लोन अकाउंट में जो पैसा गया है उसके ऊपर at the rate six percent per annum की रेट से उसको till the final settlement, till the final settlement, जब तक कि फाइनल सेटलमेंट हो नहीं जाती तब तक इंटरेस्ट देते हैं, या फिर एग्रीड रेट, जिस भी रेट पर वो अपने अमाउंट को लोन में ट्रांसफर करने के लिए एग्री होता है रिटायरिंग पार्टनर, उस रेट से उसको इंटरेस्ट पेड करते हैं। क्लियर? नहीं तो in the absence of any deed six percent per annum interest on loan to partner दिया जाता है। इलिस्ट्रेशन ट्वेंटी एट्थ, आइए इलिस्ट्रेशन ट्वेंटी एट्थ पर चलते हैं। इलिस्ट्रेशन ट्वेंटी एट्थ क्या है समझते हैं। A B C are partners in a firm sharing profit in the ratio two is to three is to four on thirty first March two thousand nineteen. A retires and B and C decided to share future profits in the ratio of two is to one. Following balance appeared in their books on this date. ये बैलेंस दिखा रखे हैं, ये इनका ओल्ड रेशो हो गया, और ए ने RETIREMENT ली है तो ए पर सर्कल कर देता हूँ। बी और सी ने डिसाइड किया कि फ्यूचर का profit two is to one होगा, कोई बात नहीं, ठीक है। प्रॉफिट एंड लॉस का debit balance, debit balance standing for loss, right. तो बहत्तर हजार रुपये का लॉस है हमारे पास। Employees provident fund is a liability, ये लाइबिलिटी के तौर पे ट्रीट होगा, इसको अलग रखेंगे हम लोग। Workman compensation reserve is forty five thousand, that is a specific reserve. तो स्पेसिफिक रिजर्व के अगेंस्ट हम देखेंगे कोई लाइबिलिटीज तो नहीं है हमारे पास, तो उसके अकॉर्डिंगली हम इसको ट्रीट करेंगे। General reserve is a free reserve.
ठीक है, फ्री रिजर्व, फ्री रिजर्व का मतलब होता है किसी भी पर्पज के लिए पैसे को यूज किया जा सकता है। स्पेसिफिक रिजर्व का मतलब है स्पेशल पर्पज के लिए पैसे को यूज किया जाएगा। ठीक है, तो पैंतालीस हज़ार और एक लाख बीस हज़ार। अब जो इनमें अगर देखा जाए तो एक तो प्रॉफिट एंड लॉस का डेबिट बैलेंस है, और प्रॉफिट एंड लॉस का डेबिट बैलेंस है तो लॉस है, लॉस को बांटने के लिए हमने क्या एंट्री की थी, all partners capital account debit to profit and loss. तो पहली एंट्री तो आप यही कर देंगे, A B C capital account debit to profit and loss, ratio दो तीन चार, बहत्तर हज़ार को आप डिवाइड कर दें। दूसरी एंट्री क्या कर देंगे, जनरल रिजर्व को बांटेंगे, तो जनरल रिजर्व को बांटने की एंट्री क्या होगी, general reserve account debit to A B C, दो तीन चार में बांट देंगे। तीसरी एंट्री क्या करेंगे, अब देखेंगे वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व के अगेंस्ट कोई लाइबिलिटी तो नहीं है, अगर लाइबिलिटी है तो उसके अकॉर्डिंगली, अदरवाइज नहीं हो तो ये भी एक प्रॉफिट के तौर पर डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। It is agreed that, first point दिया गया है, workman compensation reserve is no more required, जरूरत ही नहीं है इसकी, जरूरत नहीं है तो इसका मतलब कोई लाइबिलिटी नहीं है, सिंपली इसको डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। डिस्ट्रीब्यूट करने की एंट्री वही, क्योंकि ये प्रॉफिट है, तो workman compensation reserve account debit to A's capital to B's capital to C's capital in old ratio में इसको क्या कर देंगे, डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे, right. 25% of general reserve is to be transfer to provision for doubtful debts. लीजिए यहाँ पर हमने जनरल रिजर्व को जो पहले बांटा था तो उसके अगेंस्ट एक लाइबिलिटी आ गई कि इसका 25% प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स में ट्रांसफर करना है। चलो डाउटफुल डेट्स में ट्रांसफर कर देते हैं, तो general reserve account debit to provision for doubtful debts और बाकी बचा हुआ पार्टनर्स ए बी सी में क्रेडिट हो जाएगा। क्लियर है? चलिए इसकी जनरल एंट्रीज देखते हैं कि कैसे जनरल एंट्री होंगी। एक RETIREMENT पे पहली एंट्री हमारे सामने रहे प्रॉफिट एंड लॉस को डिस्ट्रीब्यूट करने की, आप कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, ये तो बिल्कुल सीधी एंट्री है, कोई दिक्कत नहीं है सर। वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व के अगेंस्ट कोई लाइबिलिटीज नहीं थी, इसको भी हमने डिस्ट्रीब्यूट कर दिया। अब जनरल रिजर्व के अगेंस्ट क्योंकि प्रोविजन मेंटेन करना था तो एक लाख बीस हजार में से प्रोविजन बनाए, बाकी बचा हुआ पार्टनर्स के कैपिटल अकाउंट में डिस्ट्रीब्यूट कर दें। आइए देखते हैं, चलिए देखेंगे, आइए यहाँ पर आप देख पाएंगे इस तरीके से हम इसको डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। आइए बात करते हैं इलिस्ट्रेशन 29 पर। यहाँ एक देखिए नोट दिया गया है, employees provident fund is an outside liability and it is not an accumulated profit, as such it is not distributed among the partner. Definitely मैंने आपको बताया कि वो एक लाइबिलिटी है, तो लाइबिलिटी कैसे बांटी जाएगी, उसकी तो पेमेंट ही होगी बेटा, ठीक है, पेमेंट करनी पड़ेगी। आइए इल-, अ, इलिस्ट्रेशन 29 देखते हैं, that is, uh, basically based on journal entries question. तो क्वेश्चन आपके सामने है, ए बी सी पार्टनर है, sharing profit and losses three is to two is to one, ठीक है। C retires from the firm and A and B agree to share future profits equally, clear है। Give journal entries on C's retirement in the following cases. तो इन केसेस में आपको जर्नल एंट्रीज बतानी है। क्या है जर्नल एंट्रीज? पहली, workman compensation reserve appears in the books rupees 1 lakh when there is a claim of rupees 40,000। Simple सी बात है, workman compensation reserve is greater than workman compensation claim, तो 1 लाख में से 40,000 कंपनसेट करिए, 60,000 पार्टनर में बांट दीजिए। होप सो आप इसकी एंट्री कर पाएंगे। चलिए दूसरा पॉइंट देखते हैं।
Workman compensation reserve appeared 2 lakh and claim is two lakh seventy five thousand. Now here workman compensation reserve is less than workman compensation claim, तो 2 लाख रुपए के लिए हम एंट्री कर देंगे workman compensation reserve account debit to workman compensation claim outstanding balance 2,75,000। अब 75,000 जो कम पड़ गए वो रिवैल्यूएशन से ले लेंगे, रिवैल्यूएशन अकाउंट को साथ में डेबिट करेंगे। याद रखिए यहाँ कोई और इंटरलिंक्ड एंट्री नहीं है, तो रिवैल्यूएशन डेबिट हुआ है तो उसको साथ साथ पार्टनर्स में डिस्ट्रीब्यूट भी करें, और पार्टनर में डिस्ट्रीब्यूट करेंगे तो ओल्ड रेशो में बढ़ जाएगा क्योंकि एक लॉस होगा, तो पार्टनर हो जाएंगे ABC debit to revaluation account. इनकी एंट्री हम देखेंगे, आप समझिए एक बार। सी पॉइंट है investment fluctuation reserve appears in the books rupees 50,000 when investment market value is one lakh eighty thousand appears at 2 lakh। तो 20,000 से एक वैल्यू में क्या आया है, डिक्रीज हुई है, तो 50 में से 20 माइनस कर लेके 30 जो बचेंगे वो पार्टनर के कैपिटल अकाउंट में क्रेडिट कर देंगे और एंट्री हो जाएगी investment fluctuation reserve account debit 50,000 to investment 20,000 to partner capital account A B C, और ओल्ड रेशो में बाकी बचे हुए 30,000 को हम क्या कर देंगे, डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। नेक्स्ट है investment fluctuation reserve appears in books at 20,000, ठीक है, when investments हैं मार्केट वैल्यू एक बीस और अपीयर है 2 लाख, तो यहाँ पर तो 80,000 का लॉस हुआ है, 80,000 के इन्वेस्टमेंट डिक्रीज हुए हैं और ये हमारे पास केवल 20,000 है, तो 60,000 बैलेंस कम है, that will be charge from revaluation account. और एंट्री क्या करेंगे, investment fluctuation reserve account debit, revaluation account debit to investment बीस हजार, साठ, अ, अस्सी, अ, सॉरी डिफरेंस था 60 का ना, तो 60,000 और इन्वेस्टमेंट घट गए 80 से, तो 20 60 80। आइए अब इनकी जनरल एंट्री देखते हैं, क्या हमने जो जनरल एंट्री डिस्कस की है वो वैसे ही है। पहला पॉइंट सिंपल सा था, हमने बांट दिया, जो एक्सेस बचा 60,000। दूसरे पॉइंट में भी रिवैल्यूएशन से चार्ज किया और साथ साथ रिवैल्यूएशन को भी डिस्ट्रीब्यूट कर दिया। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट थर्ड पॉइंट था सी पॉइंट हमारे पास, जिसमें हमने बात की थी कि भाई workman compensation investment fluctuation reserve ज़्यादा है और जितना ज़्यादा था वो हमने पार्टनर्स में बांट दिया है, ठीक है। और नेक्स्ट था कि भाई कम रह गया, ये 20 था, ये 80 था, 60,000 कम रह गया, तो रिवैल्यूएशन से चार्ज कर लिया और डिस्ट्रीब्यूट कर दिया। रिवैल्यूएशन के लॉस को भी हमने साथ साथ क्या कर दिया, डिस्ट्रीब्यूट कर दिया ओल्ड रेशो में। ध्यान रखें ओल्ड रेशो में ऑल पार्टनर्स में, ऑल पार्टनर्स का मतलब इंक्लूडिंग रिटायरिंग पार्टनर ऑल्सो। चलिए इलिस्ट्रेशन 30 पर चलते हैं। इलिस्ट्रेशन 30 है आपके A B C are partners sharing profit in the ratio five is to three is to two, B retires and new profit sharing ratio between A and C is agreed two is to three. Old ratio, new ratio. They also decided to record the effect of the following without affecting their book values. ये आ गया, देखिए ये जो पॉइंट है ना, that is a great point. इस पर आकर हम ये बात करते हैं कि जो गेन करने वाले पार्टनर वो डेबिट, सेक्रीफाइस करने वाले वो credit. If there is a net profit और लॉस इन सबको ऐड या लेस करने के बाद यदि प्रॉफिट या लॉस में प्रॉफिट बचता है तो हम गेन डेबिट टू सेक्रीफाइस करेंगे, और लॉस अगर बच जाए तो sacrifice debit to gain. It means कि जब ये एंट्री होगी तो लिखेंगे remaining partner to retiring partner, और जब ये एंट्री होगी तो लिखेंगे retiring partner to remaining partner. Clear? चलिए अब बात करते हैं, जनरल रिजर्व प्रॉफिट होता है, कंटीजेंसी रिजर्व प्रॉफिट होता है, प्रॉफिट एंड लॉस का डेबिट बैलेंस लॉस होता है, एडवर्टाइजमेंट सस्पेंस भी एक प्रकार का लॉस होता है। तो ये तो हो गए एक लाख नब्बे हज़ार प्रॉफिट प्रॉफिट, ये हो गए चालीस हज़ार लॉस लॉस, तो नेट हमारे पास बचा एक लाख पचास हज़ार रुपये का प्रॉफिट। तो ये एक पचास का जो प्रॉफिट बचा भैया, ये देखो यहाँ कैलकुलेशन भी करके दिखाई गई है, ये नेट इफेक्ट है हमारा। तो इसको हम क्या करने वाले हैं, गेनिंग सेक्रीफाइस में बांटने वाले हैं। तो यहाँ चेक करिए गेन कौन कौन कर रहा है, सेक्रीफाइस कौन कौन कर रहा है। उसके लिए मैंने आपको सिंपल सा मेथड दिया ही है, आप इसको ऐसे भी कैलकुलेट कर लें गेनिंग सेक्रीफाइस को। मैं यहाँ बॉक्स बनाकर समझा देता हूँ। ये ओल्ड रेशो, ये न्यू रेशो, रेशो है हमारे पास ए का, बी का, सी का, that is five three two ten, और न्यू रेशो है हमारे पास, RETIREMENT ली थी किसने, बी ने, बी पर सर्कल कर लीजिए, टू इज टू थ्री, ये हुआ फाइव, तो फाइव को टू से मल्टीप्लाई कराएं, इसको भी टू से मल्टीप्लाई कराएं, इसको भी फोर से मल्टीप्लाई कराएं, तो ये टेन हो जाएगा टोटल। टेन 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 में से पाँच रुपये लेते थे, आज चार लेते हैं, तो ये क्या हुआ, ये सेक्रीफाइस कर रहा है ए, और बी तो सेक्रीफाइस बेचारा करके ही जा रहा था तीन बटा दस, और तो और सी क्या कर रहा है, चार बटा दस गेन कर रहा है। तो डेफिनेटली यहाँ जो एंट्री होने वाली है वो क्या होने वाली है, C debit to A to B. अब बात बचेगी अमाउंट की, बात बचेगी अमाउंट की। तो अमाउंट देखिए एक लाख पचास हजार है, एक बटा दस निकाल लीजिए, तीन बटा दस निकाल लीजिए, चार बटा दस निकाल लीजिए, जो आए वहाँ पुट कर दीजिए। आइए देखते हैं इसकी जनरल एंट्री कैसे की गई है। चलिए जनरल एंट्री की तरफ चलते हैं। लीजिए इसकी जनरल एंट्री पर नज़र डालें तो ये हो गया C debit to B to A, साठ पैंतालीस पचास कैसे आया, मैंने आपको बताया था एक पचास में आप कैलकुलेशन कर लेंगे, एक बटा दस सेक्रीफाइस है और तीन बटा दस जो जाने वाला पार्टनर है उसका सेक्रीफाइस है और चार बटा दस जो गेन करने वाला, तो चार बटा दस निकालेंगे तो सीधा साठ हज़ार आ गया। अब उसको या तो एक अनुपात तीन में बांट लें या एक बटा दस करेंगे तो पंद्रह और इसको करेंगे तो पंद्रह तिया पैंतालीस, ये अमाउंट इस तरीके से हमारे पास आ जाएगी। It is clear. चलिए ये हमारे जो टॉपिक थे, दो टॉपिक जो हमने कवर किए, कौन कौन से बेसिकली, एक तो रिवैल्यूएशन अकाउंट का टॉपिक और दूसरा, दूसरा टॉपिक हमारा बताइए एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट लॉसेज और रिजर्व्स की एंट्रीज। क्लियर। तो यहाँ पर मैं आपके साथ एक छोटा सा क्वेश्चन और साझा कर देता हूँ। नेक्स्ट टॉपिक का छोटा सा ही टॉपिक है, बाकी के क्वेश्चन उसके जो हम अपनी नेक्स्ट क्लास में डिस्कस कर लेंगे। टॉपिक का नाम है payment of amount due to retiring partner, payment of amount due to retiring partner. इसके बारे में थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं। देखिए जब हम किसी पार्टनर को पेमेंट करते हैं तो पेमेंट करने के दो तरीके हो सकते हैं, या तो सारा पेमेंट एक साथ कर दें या इंस्टॉलमेंट में पेमेंट कर दें, यानी कि लोन में ट्रांसफर कर दें। तो when the amount due to retiring partner is ascertained after all adjustments, it is either paid out in cash और ट्रांसफर टू लोन अकाउंट। तो ये दो ही तो कंडीशन बनेगी, या तो लोन में डाल दो या कैश पेड कर दो। तो पहली कंडीशन, यदि हम कैश या चेक से पेमेंट करते हैं तो retiring partner capital account debit to cash या बैंक, और दूसरी कंडीशन, यदि कैश में ट्रांसफर नहीं करते, पेमेंट नहीं करते, तो उसको लोन में ट्रांसफर कर देंगे, एंट्री हो जाएगी retiring partner capital to retiring partner loan account, simple. तो ये दो ही केसेज हैं हमारे पास जिनके अकॉर्डिंगली हमें उसकी पेमेंट करनी है। अब बात करते हैं कि यदि लोन में ट्रांसफर करते हैं तो क्या होगा। Amount of loan is repaid to him according to the terms and agreement, but in the absence of an agreement the retiring partner as per section 37 of Indian Partnership Act 1932 is entitled to interest 6% per annum. ये मैंने बात पीछे भी डिस्कस की थी कि यदि पार्टनर के लोन में पैसा जाता है तो उसको 6% पर एनम की रेट से इंटरेस्ट दिया जाएगा एज पर द एग्रीमेंट, और अगर या फिर उसके जो इंटरेस्ट रेट के लिए कहा है उसके accordingly till the loan is paid off, तब तक कि उसकी फाइनल सेटलमेंट नहीं हो जाती। At this option instead of interest he may take that share of profit which has been earned by the firm by use of amount due to him, और the right is also available to legal representatives of the deceased partner. तो यहाँ पर कहना चाह रहा है कि भाई एट दिस ऑप्शन यदि वो ये इंटरेस्ट ऑन लोन ना लेना चाहे, क्या ना लेना चाहे, इंटरेस्ट ऑन लोन ना लेना चाहे, तो दूसरा ऑप्शन क्या हो सकता है उसके पास कि इसके बदले में जो फर्म प्रॉफिट कमा रही है उस प्रॉफिट में से उसको हिस्सा मिलता रहे अप टू फाइनल सेटलमेंट, वो भी इसके पास एक राइट है। ठीक है, तो ये उसके ऊपर डिपेंड करता है कि वो इस राइट को कैसे एक्सरसाइज करता है। Note, if nothing is mention in the question about the payment of amount due to retiring partner, it will be transfer to loan account. इसको हम कहाँ ट्रांसफर कर देते हैं, लोन अकाउंट में ट्रांसफर कर देते हैं। आइए इसका एक क्वेश्चन देख लेते हैं ताकि इस क्वेश्चन, इस टॉपिक को भी थोड़ा सा हम अंडरस्टैंड कर पाए। बाकी के क्वेश्चन हम इसके देखेंगे नेक्स्ट क्लास में, और ये आज का हमारा रहेगा आखिरी question. Illustration 31, A B C D were partner sharing profit in the ratio one is to two is to three is to four. Total देखूं तो 4 3 7 2 9 और 1 10 बनता है। डी रिटायर्ड, डी रिटायर्ड होता तो लीजिए सर्कल कर देता हूं, and his share were acquired by A and B equally. अब डी के हिस्से को बराबर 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 करो तो 2 रुपये और 2 रुपये कौन ले रहा है, ए और बी, ए और बी में जोड़ दो 2 और 2, तो ये हो गया तीन अनुपात चार अनुपात तीन। तो नया रेशो कितना आ गया, three is to four is to three. Clear है। Goodwill was valued at 3 years purchase of average profit of last 4 years which were 40,000. General reserve showed a balance of 130. D's capital in the balance sheet was 3 lakh at the time of D's retirement. You are required to record necessary general entry in the books of firm and prepare D's capital account on the retirement. अब देखिए RETIREMENT पर कोई बात लिखी नहीं है तो डेफिनेटली इसका पैसा कहाँ ट्रांसफर कर देंगे हम, लोन अकाउंट में ट्रांसफर कर देंगे। अब एंट्रीज आपको करने में दिक्कत आनी नहीं चाहिए। गुडविल है 3 years purchase of average profit of last 4 years दी गई है कितनी, चालीस हजार रुपये।
ये दिया गया है क्या, Goodwill was valued at three years purchase of average profit of average profit of last four year, last four years के एवरेज प्रॉफिट जो कि कितने हैं चालीस हज़ार, उसके अकॉर्डिंगली थ्री इयर्स परचेज पर निकालने, तो गुडविल कितनी आ जाएगी वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड। चालीस हज़ार एवरेज प्रॉफिट थ्री से मल्टीप्लाई कराएंगे वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड की गुडविल। इसमें शेयर निकाल लीजिए चार बटा दस, तो फोर्टी एट थाउजेंड का गुडविल का शेयर आ गया। फोर्टी एट थाउजेंड को दोनों बराबर बराबर ले रहे थे ना, ए और बी, तो A debit B debit to D, चौबीस चौबीस अड़तालीस की हम ये एंट्री पास कर देंगे। क्लियर है गुडविल का ट्रीटमेंट। चलिए जनरल रिजर्व है, ठीक है, एक लाख तीस हजार के बांट देंगे। General reserve account debit to A to B to C to D, ratio one two three four, okay. और बैलेंस शीट में क्योंकि इसकी कैपिटल दी गई है तो डेफिनेटली कैपिटल तीन लाख की और अड़तालीस हज़ार की गुडविल तीन लाख अड़तालीस हज़ार। साथ ही साथ जनरल रिजर्व में हिस्सा कितना आएगा, ये है एक लाख तीस हज़ार और चार बटा दस, तेरह चौके बावन, बावन हज़ार, तीन अड़तालीस प्लस बावन, ये हो गए चार लाख रुपए। तो चार लाख रुपए उसको हम दे देंगे। आइए जनरल एंट्री एक क्लियर हुई, दूसरी एंट्री की तरफ चलते हैं। दूसरी एंट्री आपके पास है general reserve account debit to A to B to C, और यहाँ पर डी का हिस्सा आप चेक कर लीजिए बावन हज़ार रुपये है, और टोटल डी की कैपिटल अकाउंट आप बनाएंगे तो बैलेंस तीन लाख रुपये, एक ए और बी से गुडविल का हिस्सा, जनरल रिजर्व का हिस्सा, टोटल मिला चार लाख, चार लाख हमने डी के लोन अकाउंट में ट्रांसफर करना और इसकी एंट्री हो जाएगी D's capital to D's loan account. Valuation of goodwill के लिए नीचे दिया गया है, आप इसको देख सकते हैं। होप्स हो कि यहाँ तक आपको क्वेश्चन समझ में आया। Thank you very much, मिलते हैं कल अपनी नई क्लास में। होप्स हो आपको क्लास समझ में आई होगी और कंसेप्ट भी आपके क्लियर हो रहे होंगे, क्योंकि मैं बुक से रिकॉर्डिंग डायरेक्ट कर रहा हूँ, तकरीबन बच्चे बुक से पढ़ना पसंद करते हैं। कंसेप्ट्स मैं साथ साथ समझा रहा हूँ, इसमें कोई डाउट नहीं है। यदि आपको फिर भी कहीं डाउट आता है तो प्लीज़ आप मुझे, अ, जो है ना मैसेज में कंटेंट, जो मैसेज बॉक्स है उसमें मैसेज डालें, या टेलीग्राम पर मैसेज डालें, या फिर मेरे व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज डालें, ताकि मैं आपकी प्रॉब्लम्स को सोल्व कर सकूँ। और मेरी कोशिश रहेगी, हर कोशिश रहेगी कि आपका सिलेबस जल्दी से जल्दी कंप्लीट करूं, ताकि आपको रिवीजन का भी एक एफिशिएंट टाइम मिल सके, प्रॉपर टाइम मिल सके। Till that have a good day, bye bye, take care. और लास्ट की रिक्वेस्ट जो मैं नॉर्मली करता हूँ, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगर आप लोग नए हैं, यूट्यूब चैनल को जितना ज़्यादा आप, अ, शेयर कर सकते हैं मेरे अपने दोस्तों के साथ, प्लीज़ शेयर करिए, और उनको भी सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करने के लिए प्लीज़ मेरे लिए मोटिवेट करिए। Thank you very much. मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में विद the next topic, जो कि हमने अभी भी डिस्कस किया उसके कुछ क्वेश्चंस के साथ। Question number thirty two, illustration number thirty two हमारी रहेगी, और इसके अलावा फिर हम जो है, अ, इस तरीके से क्वेश्चन को कम्प्लीटली डिस्कस करते हुए चलेंगे, ठीक है। और फुल फ्लैज एक क्वेश्चन हमारा ये रहेगा, क्योंकि आपको पता है इस चैप्टर में से आठ नंबर का क्वेश्चन हमारे पास से बेसिकली आने वाला है। तो थर्टी थ्री, थर्टी फोर, ठीक है, थर्टी फोर, और उसके बाद हमारा टॉपिक बदलेगा थर्टी फाइव, थर्टी फाइव के बाद आपको चलेंगे तो अपन टॉपिक को बदलेंगे कहाँ पर, फोर्टी नियर अबाउट क्वेश्चन तक हम एज चलने वाले हैं।
चलिए 40 यहाँ पर आकर थोड़ा सा टॉपिक में चेंज आ जाएगा, क्वेश्चन बदल जाएगा, कोई बात नहीं। यहाँ पर 42, 42 से हमारा क्वेश्चन जो है फिर पैटर्न चेंज हो जाएगा, मतलब यहाँ पर टॉपिक बदलता है। तो 41 तक क्वेश्चन जो है हम अपनी नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करने वाले हैं। Bye bye, take care, have a good day.